नमस्कार दोस्घृ का बहुत बहुत श्वागतें। दोस्घृ को बतादें कि शंकट मोचन हरुमान जीने उठा लिया है गदा। अब आपके जीवन काल के शारी दुखो का, शारी विपत्तियों का, शारी प्रिषानियों का, जो कि दोस्घृ की जूनकाल में लगातार चल पिछले कई वर्षों से आपका पीछा नहीं छोड़ रहे आप बहुत ज़्यादा प्रिशान होगे हरे की उपाई करवा लिए जो नुकाल में आप बहुत यदा था कहार गए लेकिन दोस्तों शंकटों की निदान महाबली हनुमान जी एक बार अवश्य करते हैं अगर उनके कहते दोस्तों आपकी मेहनत का फल आपकी भक्ति का जो फल यश्मेद देने वाले हैं वालाजी की किरपा आप शिपी को प्राप्त हो चुकी है जी दोसों आने वाले चार से पांच दुनों के अंदर दोस्तों आप शुवे की जुनकाल में अच्छानक शेव बहुत ही बड़ा चमतकार होगा दोस्तों बाला जी पर यकिन किजिए आप शुवी को बतादें की जुनकाल में यूं यूं史ική बारे कजुट्रा चलती है दोस्तों शमाज के लोग बार के लोगा आपका मज़ा भी उड़ा देते हैं आपको हमेशा खिलिया उड़ाने में लगते हैं इसके दोस्वों आप अपने दुखों को अपने दर्द को अंदर ही दबा कर रखते हैं और दोस्वों शबी बातों के लिए कर आप बालाजी महराज शेरे प्रातना करते हैं कि है बालाजी महराज है मेरे इश्वर कब हमारे होगा अब आपका ही शहरा है दोफोरी तमाम प्रकार करियांे आपने काल میں करते हैं जिन से दोस्तों ईश्वर तो परशन होते ही हैं लेकिन दोस्तों इश्वर को यह चीज पता होता है कि कौन सा कारें हमें कब देना है जिन दोसों और यश्मी भी आपके एक्छाएं पूरी होने वाली है जिवन काल की जो भी परिशानियां है जो भी लगतार चल रही है दोसों जिन से आप बहुत यदा परिशान थे दोसों यश में खत्म होने वाले हैं और दोसों जिवन की सबसे बड़ी और महत्पुन बातिया है कि जो लोग आपको पिछले शमें परिशान करते थे दोतों जिन लोगों के चलती आप बहुत ज्यदा मुश्किलों का शामना की हैं जिनके लिए आप रोए हैं दोसों वे आपको अब मुक्ति की प्राप्ति होगी जिनकाल में आपके बहुत ही बड़े महत्पुन बदलाव आने वाले चार दिरों के इंदर आपको देखने को मिलेंगे जिया दोसों बश बाला जी महराज पर एकिन के जिए उनके भक्ती भाव पर ध्यान दीजिए उनमें लिन र अपने बोडी में प्रोवलम हुआ है जिस परकार के खाने आपके नहीं पस रहे थे दोस्नों चाहकर भी आप चाहते थे कि आप शुआस्त रहें लेकिन दोस्तों शमीश में पर आपको बीमार्यों का श्रमना भी करना पड़ा है जिनकाल में आप बहुत ज्यादा परिशा करते रहें उनकी पूजा रसला करते रहें और शच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय हो बाला जी महराज जरूर लिखेगा आपकी अर्जी शुर्कार होगी बाला जी महराज परशन होंगे तो आगे वीडियो में बात करते हैं कि आने वाले चार दिनों के अंदर बगवान आप मीश्य ना करें जो परिशानियों चाहिए तो दोसों में देरीलग शक्ती है तो दोसों सब्सक्राइप करेंगे कि आने वाले चार दिनों के इंदर बीगरहों की बदलती चाल होगी आपके जूनकाल में आपके घर की महल में पारवन में आर्थी जिती इश्वास केरियर में शुवी में कौन-कौनशी बड़ी शुदार करने वाले हैं कौनशी विशेश बातों का ध्यान रखना होगा शाती सबसे महत्पून बात आने वाले चार्दम में आपको कौनशी उपाय को करना है ताकि भगवान हनुवान जी का शुरबा को रहेंगे अपनी शुमता के उन्शार किसी भी काम को अंजाम देने में भी आप सक्षम रहेंगे प्रकृति आपका शाथ भी दे रहा है आपको पता दें कि आपके रुकेवे कारें को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दें। इनसे दोस्तों आप अच्छी कम्याभी यश्मे हासील भी करपाएगे। इसके साथ दोस्तों यश्मे कर आपकी शावधाने को लिकर बात करें, तो दोस्तों किसी दोस्त के साथ तक्रार हो शकती है। अपने शोभाव पर यह में आप नियंतर रखें कभी कभी दूसरों पर अधिकार जमन आपके लिए भी मुश्किलें बढ़ात देता है बाचित करते शमें जो है उची सब्दों का चैन करें जमिन ज्यादा शमन्दी कालिये जो है यह में असदिकी दी रखें यह आपके रहेंगी और दूस्तों उनके दौरा मिले मारदर्शन दौरा आप काम की जगप प्रगती अशानिशे प्राद भी कर सकते हैं यह आपके लिए इसमें बैतर रहेंगे युवाहों को अपने जिवन सेली पर अधिक ध्यान देने की आवश्क्ता भी होगी आलश्य से इसमें दूर रहें जिवन को बैतर बनाने की सोच विजार को वास्तवता कारूप देने के लिए वर्तमान में रहने की आपको आश्यक्ता होंगी इसको प्रांद से यह श्में आपके लिए से मोगे आपको बता दे कि दौस्तों काम की दिखता तो आपके उपर रहेगी परन्तु उचीत सफलता मिलने से आप धकान और तोनाव को भी भूल जाएंगे इसले दोस्तों काम में ध्यान को यश्मे केंद्रित रखें इसको प्रतिबाओं को पूरी तरह जारित करने का शुमे होगा आपको अपने व्यक्तितु में भी निखार देखने को यश्मे मिल सकता है चचरे भाई बेहनों से किसी वज़ा से समदों में खटा सा सकती है प्रन्तों दोस्तों रिजदों को इसमें मजबुत रखने में आपका प्रयाश सफल भी रहेगा नईदी की समद्यों के ये साथ कोई गेट टूगेदर का पूरेम बन सकता है इसको प्रन्तों से ये श्मय आ प्रति चिर्चिरा आपकी बढ़ सकती है दोस्तों आपका प्रता गुष्ण नुक्सान का कारण हो सकता है खुद के प्रति अधिक कठोर वाईवार ना रखते हुए अपने लक्षों को छोटे लक्षों में बांटकर उन्हें पूरा करने के कोशिश करें इन्हें आप कर प में स्रमधान मिलने शी आपकी मांशिक ठकान मिटेगी मांशिक सामती आपको मिलेगी आपको बता दे कि आप अपने महत्पुरी जुनाओं को काली रूप देने में भी समय सक्षम रहेंगे यवाओं को कोई इंट्यूर्व्य वेगरा केरिये कॉल भी आशकते हैं शाती दो दोस्तों इसमें आत्म अवलोकां दोवारा अपनी इसी कमी को दूर करने का प्रयाश करें यह आपके लिए श्यूर्व में बहतर शावित होंगे और दोस्तों आपको बता दे कि दोस्तों भावनता होकर कुछ निरले लेने के वज़शे लोग के शाथ आपके भले शमन करें आपको बता दें कि दूसरों को खुश करने की कोशिश क्या आपको खुश से रख सकती है या फिर खुश से रख रही है इस बात को जानने की यह में आपको कोशिश करें इसको प्रहां दोस्ते यह में आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि दिन का दिकतर समय पार मजबत समय होगा यह संपरक आपके लिए उन्नती का कारक्षाबित होगा या फिर उन्नती का नए मार्ग यश में ये खोल सकते हैं आपको बता दें कि दोस्तों कोई पैत्रिक मसला भी हलोने की शमाना बन रही है इसके साधी दोस्ते यह में अपने जुनाओं को पूरी तरह सोच विजार करके ही किरौनित करें जल्दबाजी में करने से दिक्कत आशकती है इस बात का आपको यह में ध्यान रखना चाहिए विद्यारतियों और युवाओं को बहुत मस् हैं आप लक्ष से भटक सकते हैं लेंदर जुमती कारियों को भी आप यह में टाल दें यह आपके लिए बहतर होंगे और इसको प्रांदों से यह में आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि शुरुआत में कुछ ना कुछ नाराजी बनी देगी फिर भी दोस्तों अपने दायोग शावित हो रहा है और दोस्तों लोगों से मिल रही आलोशनावग भी आपके अंदर से तोड़ रही है इसले दोस्तों लोग की बातों की तरफ अधिक ध्यान मों देते हुए अपने जो है काम पर ध्यान को केंदर दखें और इसके प्राव दोस्तों यह में अगर वागे परिच्छा में पूरी तरह मेहनत करें ये जो समय है आपके लिए मनोकुल परिणाम भी आपको आसिल हो सकते हैं। परिच्छा में बैतर सावित होंगे। या फिर फकीर को गुर्ट था चना देना है। धन्यवाद आपका दिन शमय शुब रहे।